nagpur शहर को जलापूर्ति करने वाली पेंच की पाइपलाइन में चार जगहों पर लीकेज की मरम्मत के लिए लगभग एक माह इस पाइपलाइन में ईरगांव कारगांव लगेगा। इसलिए nagpur शहर में 6 जनवरी से महीने भर तक एक दिन के लिए लीकेज के कारण 4 से 5 एमएलडी अंतराल पर जलापूर्ति की जाएगी।
मनपा के 10 जोन में से Laxminagar zone, Dharampeth zone, Hanuman Nagar zone, Dhantoli zone, Gandhibagh zone, Asinagar zone, Mangalwari zone पूर्णतः, जबकि सतरंजीपुरा जोन के कुछ हिस्से यानी लगभग 65% शहर को जलापूर्ति प्रभावित होगी। जल प्रदाय समिति के सभापति पिंटू झलके ने कहा कि पेंच की मुख्य पाइपलाइन 27 किलोमीटर लंबी है। इस पाइपलाइन में इरगांव कारगांव के पास 4 जगह बड़े लीकेज हुए हैं। लीकेज के कारण 4 से 5 एमएलडी पानी बह रहा है। लीकेज बंद नहीं किया गया तो ग्रीष्मकाल में इसका नुकसान उठाना पड़ सकता है। इससे बचने के लिए मरम्मत कार्य करना जरूरी है। इसलिए पेंच 1 2 3 4 से शहर को होने वाली जलापूर्ति महीने भर तक के एक दिन के अंतराल पर की जाएगी। देखभाल मरम्मत की जिम्मेदारी ओसीडब्ल्यू कंपनी की है। कंपनी ने प्राथमिक स्वरूप में काम की शुरुआत की है।
nagpur शहराला पाणी पुरवठा करणाऱ्या पेंचवरून जी लाईन येतं ती तेवीसशे एम एमच्या पाईपलाईनला इटगाव व करंभाड या दोन गावाच्या दरम्यान चार मोठे लिकेजेस आढळून आले. काल त्या दृष्टीने प्रशासनाने जशी माहिती दिली तसा मी तात्काळ द-, दौरा सर्व प्रशासनाच्या अधिकाऱ्यांसोबत केला आणि तिथे स्पॉटवर व्हिजिट केल्यानंतर असं लक्षात आलं की हे फार मोठं लिकेज आहे आणि हे लिकेज तात्काळ दुरुस्त करणं अनिवार्य आहे. हे लिकेज जर आज आपण दुरुस्त केलं नाही तर येत्या उन्हाळ्यात आपल्याला त्याचा मोठा फटका बसू शकतो. nagpur शहरातील साधारणतः पासष्ट टक्के भाग जो पेंचवर डिपेंडंट आहे त्या सर्व भागातील नागरिकांना मोठ्या प्रमाणात त्रास होण्याची संभावना लक्षात घेता आज हिवाळ्याच्या दिवसांमध्ये हे पाईपलाईन दुरुस्तीचं काम हाती घेणं अनिवार्य आहे असा आमच्या सर्वांशी चर्चा केल्यानंतर निर्णय झाला. आणि हे मोठं लिकेज तेवीसशे एम एमच्या पाईपलाईनला जे लिकेज आहे हे दुरुस्त करण्याकरिता साधारणतः एक महिन्याचा कालावधी लागेल, पण त्या, त्यात लवकरात लवकर करण्याकरिता आम्ही सर्वजण प्रयत्नरत आहोत.
पेंच की पाइपलाइन दुरुस्त करने के लिए इस पाइपलाइन से जलापूर्ति बंद की जाएगी। एक दिन के अंतराल पर होने वाली जलापूर्ति गोरेवाड़ा जल शुद्धिकरण केंद्र से की जाएगी। इस केंद्र से शहर को 400 से 450 एमएलडी जलापूर्ति की जाएगी। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, बीसीएन न्यूज, nagpur.